Hello traders and welcome to the studio. SBI life को आज के दिन हम ट्रेड करें। मॉर्निंग में स्टॉक अपने ग्रुप में हमने शेयर किया था और इस स्टॉक के साथ साथ कई सारे स्टॉक्स हमने शेयर किए थे जो कि एक इंपॉर्टेंट लेवल्स पर थे। वेट कर रहे थे हम कि मार्केट की मूवमेंट मॉर्निंग से हमको साइडवेज लग रही थी, जिसका एक छोटा सा वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करके हमने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि मार्केट साइडवेज है, कुछ भी कीजिएगा एक कंफर्मेशन लेने के बाद ही कोई ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिएगा। एसबीआई लाइफ को मॉर्निंग से ही अपना एक लेवल मार्क करके बैठे हुए थे। प्राइस क्या कर रहा है, उसी रेंज की सपोर्ट्स ले लेने के बाद प्राइस उस रेंज पर पूरी तरह से साइडवेज हो गया। यहाँ पर आप देखिए स्टॉक आपको पूरी तरह से साइडवेज लगेगा। ज़्यादातर स्टॉक्स हमें आज के दिन साइडवेज ही लगे, बट एसबीआई लाइफ के अंदर एक अभी एक छोटी सी कंफर्मेशन मिली थी जब प्राइस ने ये वाला वॉल्यूम्स का ब्रेकआउट कर दिया था। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट के बाद हमने फट से यहाँ पर अपनी एक एंट्री ली थी। जस्ट अभी थोड़ी देर पहले हमने यहाँ पर एंट्री ली है, एक कैंडल पहले एक हज़ार एक सौ बयालीस रुपये पचास पैसे पर। तो एग्जैक्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं एक हज़ार एक सौ बयालीस रुपये पचास पैसे पर अपनी एक एंट्री ली है। एंड ऑर्डर बुक देख लेते हैं एक बार। देखिए क्वान्टिटीज लगभग six hundred and sixty six quantities के साथ हमने एक ऑर्डर एग्जीक्यूट किया है एक हज़ार एक सौ बयालीस रुपये पचास पैसे पर। एंड इसके अंदर अभी तक हमने स्टॉप लॉस नहीं लगाए हैं because बहुत बड़ा मूवमेंट है, बहुत जल्दी ये मूवमेंट आया। सो स्टॉप लॉस तुरंत हम लगा देते हैं यहाँ पर अपने एक सौ उनतालीस रुपये पचास पैसे। ये वाला स्टॉप लॉस हम लोग जल्दी से लगाते हैं यहाँ पर अपना। स्टॉप लॉस एक्चुअली हम जल्दी देते हैं, but stop loss perfect. So stop loss हमारा लग चुका है एक हज़ार एक सौ उनतालीस रुपये पचास पैसे पर। ठीक है, मूवमेंट काफ़ी बड़े थे, एंट्री लेने के बाद में सीधे प्राइस अपसाइड की तरफ चला गया हमारा। सो टारगेट्स जो हमने इसके अंदर दिए हैं एक हज़ार एक सौ साठ रुपये तीस पैसे के मेरे टारगेट्स हैं। अगर प्राइस वहाँ तक पहुँचता है तो एक ठीक ठाक आर रेशियो के साथ हमको दो ही तीन कैंडल्स में एक अच्छा टारगेट मिल जाएगा। काफ़ी देर से हम वेट कर रहे हैं कि एसबीआई के अंदर एक कंफर्मेशन मिले, कंफर्मेशन में अब जाकर के हमें कंफर्मेशन मिली है। हमेशा से ही इस चीज़ का इंपॉर्टेंस होता है कि आप स्टॉक्स में कब एंट्री ले रहे हैं, क्या कंफर्मेशंस देख करके एंट्री ले रहे हैं। एक वर्ड टेक्निकल लैंग्वेज में यूज़ किया जाता है स्नाइपर एंट्रीज़ का। ये एक्चुअल ये स्नाइपर एंट्रीज होती क्या है, जैसे कि ये मेरा एक सपोर्ट पॉइंट है, हमें इस सपोर्ट के ब्रेक हो जाने के बाद में या तो हम शॉर्ट करते हैं जो डे लो होता है, या फिर हमें बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी थी। अब क्योंकि जो मेरा एसबीआई लाइफ है, एक्चुअली ये हमारा एसबीआई लाइफ जो है निफ्टी फाइनेंशियल सेक्टर से बिलोंग करता है। अभी फाइनेंशियल सेक्टर को जब आप देखेंगे तो निफ्टी फाइनेंशियल सेक्टर ने कहीं से भी कोई भी हमको मूवमेंट डाउन साइड्स के शो नहीं किए थे और मॉर्निंग से ही हमारा निफ्टी फाइनेंशियल सेक्टर अप साइड में ही था। निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज ये देखिए, ये कुछ सपोर्ट पॉइंट्स है Higher Time Frame के निफ्टी फाइनेंशियल सेक्टर में। फाइव मिनट्स में जब आप देखेंगे फाइनेंशियल सेक्टर को तो देखिए पूरी तरह से ये अप ट्रेंड में ही है।
एक अप ट्रेंड हमको फाइनेंशियल सेक्टर शो कर रहा है। कोई भी डाउन मूव, बिल्कुल भी कोई सिंगल डाउन मूव इसके अंदर हमें नहीं दिखाई पड़े। हमने क्या किया कि जब तक मेरा एस बी आई लाइफ, अभी देखिए नीचे आ रही मार्केट, इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है <laughs> ये फाइव थाउजेंड से लेस होकर के हमारा प्रॉफिट थ्री थाउजेंड पर आ गया। हम डिस्कस कर रहे थे कि फाइनेंशियल सर्विसेज मेरा अपसाइड में है, अप ट्रेंड में है, और एस बी आई लाइफ जो है ये एक सपोर्ट पर है। हमें इसके अंदर कंफर्मेशन चाहिए थी कि प्राइस मेरा अपसाइड की तरफ निकले। सो इस कैंडल के थ्रू और यहाँ पर जो प्राइस के एक्शंस हुए थे उनको देखते हुए हमने यहाँ पर अपनी एक एंट्री बनाई थी, जस्ट स्विंग लोज के अपने स्टॉप लॉसेस को देखते हुए। यहाँ पर जब आप स्विंग लोज को देखेंगे तो ये एक पॉइंट है, ये एक स्विंग लो है जिसके नीचे प्राइस हमारा नहीं जा पा रहा था। लाइक अगर हम ये वाली कैंडल मार्क कर लेते हैं, देखिए इसके नीचे प्राइस नहीं किया। हमने क्या किया कि जस्ट स्विंग लो पर अपना स्टॉप लॉस रखा एक हज़ार एक सौ उनतालीस रुपये पचास पैसे पर, और इसी स्टॉप लॉस के साथ अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया एक हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये पचास पैसे पर। टारगेट्स थे मेरे एक हज़ार एक सौ साठ रुपये तीस पैसे, अभी तक नहीं मिला है हमको टारगेट। प्राइस देखिए अप साइड की तरफ जाते जाते वापस से रिट्रेस हो गया। अब अगर स्टॉप लॉस जाएगा तो हमको स्टॉप लॉस देना पड़ेगा, क्योंकि अब ट्रेड्स मेरे एग्जीक्यूट हो चुके हैं और जो मेरा प्रॉफिट है वो लेस ही होता चला जा रहा है, थ्री थाउजेंड रुपीज़ तक आ चुका है, थ्री थाउजेंड। <laughs> चलिए, एक्चुअली एस बी आई लाइफ में ऐसा क्या था कि ये रेंज सपोर्ट थी, इसका जवाब आपको मिलेगा Higher Time Frame पर। Higher Time Frame पर जब आप प्राइजेस को देखेंगे तो देखिए ये एक वो पॉइंट है जहां से प्राइस मेरा अपसाइड की तरफ गया है। अभी ऐसा क्यों है? एक ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर की कैंडल है, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर की कैंडल का एक सपोर्ट है जिसके नीचे हमारा प्राइस ट्रेवल नहीं कर रहा। प्राइस देखिए इसके नीचे जाने की कोशिश की बट रिजेक्शंस के साथ वापस प्राइस ऊपर चला गया। नेक्स्ट डे इसके अंदर एक गैप डाउन हुआ और गैप डाउन होने के बाद में वापस प्राइस देखिए ऊपर चला गया, और उसके next day with volume price अपनी पुरानी वाली ही रेंज के अंदर जाकर के ट्रेड कर रहा है। इस चीज़ को और थोड़ा सा गौर से और आराम से समझने की कोशिश कीजिएगा। हम क्या करते हैं, सभी रेंजेस को, जितनी भी लाइन्स हमारी, इन सबको डिलीट कर देते हैं। अभी बिल्कुल नेकेड चार्ट है हमारा, सिर्फ वॉल्यूम और प्राइस है। आपको करना क्या है, वॉल्यूम और प्राइस की हेल्प से, देखिए कोई भी इंडिकेटर अपने पास नहीं है, सिर्फ वॉल्यूम है और प्राइस है। मेरा हमेशा से ये मोटिव रहा है कि बिना इंडिकेटर्स के साथ हम लोग प्राइस और वॉल्यूम्स का यूज़ करके कैसे प्राइस को रीड करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है, अगर आप वीडियोस कुछ सीखते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अभी एस बी आई लाइफ में देखिए हम लोग क्या करेंगे, without any type of indicator कैसे हम प्राइस को रीड करते हैं। प्राइस अभी हमारा सीधे डाउन साइड की तरफ चलता चला आ रहा है एंड ये लीजिए काफ़ी नीचे की दिशा में प्राइस गिर गया है। फिलहाल स्टॉप लॉस नहीं जाना चाहिए, क्योंकि जो देख करके, जो चीज़ देख करके हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगाए हैं, सेफ स्टॉप लॉस होने चाहिए हमारे आज के।
एक कैंडल के ऊपर नज़र डालिएगा, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर की कैंडल, हम इसको मार्क कर लेते हैं। बहुत गौर से, इत्मीनान से और शांति के साथ पूरा कॉन्सेंट्रेट होकर ये कॉन्सेप्ट आप समझने की कोशिश कीजिएगा। जितना भी हो सकेगा क्लियर करने की कोशिश हम करेंगे। अब इस कैंडल के लो को हमने एज अ सपोर्ट कंसिडर कर लिया, मतलब one, one three seven point one five ये मेरे लिए एक सपोर्ट है। हमें जो प्राइस को रीड करना है अपनी इस कैंडल से रीड करना है। क्यों रीड करना है? बिकॉज ये मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट कैंडल है। किस तरह से कैंडल्स फाइंड की जाती हैं, कैसे प्राइस में हाइस और लोस से हम सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस निकालते हैं, इस पॉइंट को हम ऐसे अपने वीडियोस में क्लियर नहीं कर सकते। बट हाँ, इतना मान सकते हैं कि ट्वेंटी सेकेंड की कैंडल मेरे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल है। ओके, अभी ट्वेंटी सेकेंड के बाद के प्राइस के मूवमेंट्स आपको देखने हैं। हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ वॉल्यूम और प्राइस की हेल्प से इसको पकड़ने की और पढ़ने की कोशिश करेंगे। देखिए उसके बाद में हुआ क्या है, प्राइस ने ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर की कैंडल के नीचे एक लो लगाने की कोशिश की थी, वॉल्यूम्स भी ठीक ठाक आई थी, बट अचानक से प्राइस मेरा रिजेक्ट हो गया अपसाइड की तरफ। नेक्स्ट डे क्या हुआ है कि प्राइस ने एक गैप डाउन ओपनिंग दी। अब अगर मेरा प्राइस वीक था, आप ये याद रखिएगा, हमेशा जो सोचिएगा आप प्राइस को लेकर के जस्ट अपोजिट सोचने की कोशिश कीजिएगा। अपोजिट इन द सेंस कि अगर आप चाहते हैं कि प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो डाउन साइड की तरफ वो क्यों नहीं जा सकता है, इसके सवाल ढूंढने की कोशिश कीजिएगा। अगर इस कॉन्सेप्ट को हम समझते हैं तो देखिए यहाँ पर प्राइस जैसे कि डाउन साइड की तरफ इसने क्लोजिंग दी थी हमारी इस वाली कैंडल के, तो प्राइस ने क्या किया, हमारी उस रेंज के नीचे एक गैप डाउन ओपनिंग दे दी। अब अगर ये वीक था तो प्रीवियस डे के लो के नीचे जाकर के ट्रेड करने लगता और यहीं से, अ, लोअर हाइज या फिर लोअर लोस लगने लगते आपके। बट हुआ क्या कि प्राइस ने गैप डाउन ओपनिंग दी और वापस से देखिए प्राइस मेरा अपसाइड की तरफ चला गया। हालांकि जिस प्राइस को ब्रेक करके हमारा स्टॉक डाउन साइड की तरफ आया था, प्राइस जो नीचे की दिशा में गिरा था, वापस से उस रेंज में अगले दिन नहीं गया। बट हाँ, नेक्स्ट डे के ट्रेडिंग सेशन में प्राइस हमारा वापस उसी रेंज के अंदर चला गया विद वॉल्यूम गया। यानी कि ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर की कैंडल के अंदर ही प्राइस देखिए वापस से चला गया। अब अगर ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर की कैंडल मेरे लिए इंपॉर्टेंट है तो क्या हम इसका हाई मार्क कर सकते हैं? मेरे लिए ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर की कैंडल का हाई एक रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा। प्राइस जैसे ही मेरा इस रेंज से टकराता है, मेरी रेंज के अंदर प्राइस आ जाने के बाद में अप साइड की तरफ चला गया और इस वाले रेजिस्टेंस पॉइंट से यानी ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर के हाई से मेरा प्राइस टकरा जाने के बाद में देखिए प्राइस के अंदर मूव्स कितने बड़े आ रहे हैं।
प्राइस मेरा जैसे ही टकराता है अपनी रेंज के अंदर आ गया, रेंज के अंदर आया और इसको मिले रिजेक्शंस। रिजेक्शंस के बाद में प्राइस मेरा डाउन साइड की तरफ गिर गया। अभी गिर जाने के बाद में प्राइस ने एक कैंडल हमारी ये बनी थी सेकेंड ऑफ दिसंबर की कैंडल, ये कैंडल मेरी ट्वेंटी सेकेंड ऑफ नवंबर के हाई से टकरा जाने के बाद में इसने एक रिजेक्शन दिखाया था। हम क्या करेंगे, ट्वेंटी सेकेंड का ट्वेंटी सेकेंड्स के बाद में सेकेंड दिसंबर का लो मार्क कर ले रहे हैं। प्राइस मेरा तब से क्या कर रहा है, अपने लोस को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है। कल का जो ट्रेडिंग सेशन था मंडे का मेरा, प्राइस ने अपनी रेंज के नीचे की तरफ क्लोजिंग की थी। कल की ट्रेडिंग सेशन में मार्केट ने जो क्लोजिंग की थी हमारी, वो सेकेंड ऑफ दिसंबर की कैंडल के लो के नीचे क्लोजिंग कर दी थी। और आज जो मेरा प्राइस ओपन हुआ है वो एग्जैक्ट मेरी इसी ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर के लो के पास में ही मेरा प्राइस ओपन हुआ। प्राइस मेरा नीचे की दिशा में गया और नीचे की दिशा में कहीं ना कहीं से इसने एक सपोर्ट फाइंड करने की कोशिश की। जो पॉइंट्स हमने कहा कि वहाँ पर प्राइस हमारा सपोर्ट ले रहा है, ये तो समझ में आया कि प्राइस मेरा इस रेंज से सपोर्ट लेकर के बार बार अपसाइड की तरफ गया है। यहाँ से देखिए वापस से प्राइस अपसाइड की तरफ गया। अभी एक रेंज के नीचे प्राइस क्लोज कर देने के बाद में वापस से मेरा प्राइस उसी सपोर्ट पर आकर के रुका है। क्या हम ये मान सकते हैं कि एस बी आई लाइफ अपने एक सपोर्ट पर था? अभी जब हम एस बी आई के सेक्टर को देख रहे हैं तो वो हाइज लगा रहा है, ना कि लोज। यहां पर देखिए प्राइस मेरा हाइज पर हाइज लगाता चला जा रहा है, बट एस बी आई लाइफ क्या कर रहा है कि हाइज नहीं लगा रहा है, ये एक सपोर्ट पर सपोर्ट ले रहा है, यानी कि साइडवेज मूवमेंट हमको शो कर रहा था। लोस को मार्क कर देने के बाद में कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था, इंपॉर्टेंट प्राइस था, उस रेंज पर आकर के हमने देखा कि प्राइस अपना एक सपोर्ट ले रहा है। अब अगर प्राइस में क्योंकि हमारा सेक्टर गिर नहीं रहा है और एस बी आई लाइफ भी सपोर्ट पर सपोर्ट ले रहा है, तो हमें क्या करना है कि इसके अपसाइड की तरफ जाने के डायरेक्शंस के कंफर्मेशंस लेने थे। यहाँ पर जो हमें कंफर्मेशंस मिले हैं आज के दिन, वो एक कैंडल थी हमारी बारह बजकर पच्चीस मिनट की, क्योंकि मॉर्निंग से ही हम इंतजार कर रहे हैं, कोई भी बाइंग के या फिर कोई भी सेलिंग के कंफर्मेशंस हमको नज़र नहीं आ रहे हैं। जैसे ही यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, हमने एक एंट्री ली। एंट्रीज के पॉइंट आपको मालूम ही है, टोटल सेवन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास हम प्रॉफिट में आ गए। और यहाँ पर देखिए फाइव थाउजेंड का प्रॉफिट दिखा करके प्राइस वापस से मेरा थ्री हंड्रेड पर आया, थ्री हंड्रेड और टू हंड्रेड के लॉस पर, और अभी वापस से हम लोग seven thousand five hundred rupees के प्रॉफिट में हैं। तो सिक्स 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 लगभग six hundred and sixty six quantities के साथ हम इस पोजीशन के अंदर बने हुए हैं, होल्ड कर रहे हैं। एक हज़ार एक सौ बयालीस रुपये पचास पैसे पर मेरे स्टॉप एंट्री पॉइंट है। ऑर्डर बुक में देख लेते हैं जो भी स्टॉप लॉसेस वगैरह हम लोगों ने लगाए थे पूरे के पूरे अभी तक सेफ हैं, बिकॉज स्टॉप लॉस हमने कहा कि स्टॉप लॉस जिस रेंज को कंफर्म करके हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगाए हैं, कहीं ना कहीं वो स्टॉप लॉस हमारे सेफ रहेंगे, स्टॉप लॉस नहीं जाने चाहिए। तो स्टॉप लॉस हमारे अभी तक सेफ हैं। एंड प्राइस देखिए उस रेंज पर मेरा नहीं आया, अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट कर देने के बाद One one six zero point three zero ये मेरे आज के टारगेट्स हैं। देखते हैं प्राइस यहाँ तक पहुँचता है या नहीं, <laughs> क्योंकि दो बार देखिए प्राइस ने कोशिश की आने की, बहुत बड़े बड़े मूवमेंट्स और बहुत वॉलेटाइल मार्केट है। मॉर्निंग से देखिए साइडवेज है और अब इस तरह की वॉलेटिलिटी। एस बी आई लाइफ में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी होती है, बट आज कुछ ज़्यादा ही है। ट्रेड्स को चलने देते हैं, टारगेट्स हमसे बस थोड़ी ही दूर हैं। एंड सेकंड चैप्टर में आकर के हम लोग यहाँ पर जो भी स्टॉक्स आपने रिकमेंड किए थे हमें एनालाइज करने के लिए, जो भी स्टॉक्स आपने ट्रेड किए थे उनको हम एनालाइज करेंगे। और आज के दिन जो भी स्टॉक्स आपने ट्रेड किया आप उसको कमेंट बॉक्स में लिखिए। आने वाले वीडियोस में हम उन स्टॉक्स को उठाएंगे और उसको एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। ओके, एनालाइज करने के पीछे का मोटिव क्या है कि कोई भी छोटी मोटी अगर आप गलती कर रहे हो या फिर उन स्टॉक्स को जब हम एनालाइज करेंगे तो अपने ही द्वारा ट्रेड किए गए स्टॉक से आप बहुत कुछ सीखोगे, जिससे कि आने वाले समय में आप कुछ अगर बहुत बड़ी गलतियां कर रहे हो तो उन गलतियों को करने से अपने आप को आप रोकोगे। ओके, तो जो भी आप ट्रेड नीचे लिखेंगे उनको जब हम एनालाइज करेंगे तो उससे फ़ायदा सिर्फ इतना होगा कि आपके ट्रेड्स में और भी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आएगा। मेरी तरफ से ये आपके लिए एक बहुत बड़ी हेल्प होगी। ओके, एंड ट्रेड्स को हम लोग एंजॉय करते हैं। कोई भी बड़ा मूव होता है इसके अंदर तो इन्फॉर्म करते हैं। So thank you and wait करते हैं एक अच्छे मूव का। It's time to square off our positions and यहाँ से अब हम लोग अपनी सारी की सारी पोजीशंस निकालेंगे। प्राइस जो इस वक्त हमारा चल रहा है, ओवरऑल जो प्रॉफिट चल रहा है आठ हज़ार छः सौ अट्ठावन रुपये का प्रॉफिट चल रहा है। और अभी देखिए कोई भी पोजीशंस हमने यहाँ पर अपनी नहीं लगाई है। सो स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा हुआ है एंड पोजीशंस अपनी लगी हुई हैं। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है लगभग नाइन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का प्रॉफिट है। अब हम यहाँ से निकलेंगे बिकॉज कोई भरोसा नहीं है। देखिए ग्यारह सौ सत्तावन है, हम ग्यारह सौ सत्तावन पर ही यहाँ से निकल जाएंगे। ग्यारह सौ सत्तावन, ग्यारह सौ सत्तावन को कॉपी कीजिए, निकलने का तरीका <laughs> एंड स्क्वायर ऑफ से पहले हमें अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर कैंसिल करना होगा। स्क्वायर ऑफ ऑर्डर करते हैं कैंसिल एंड पोजीशन बुक में आते हैं। यहाँ पर स्क्वायर ऑफ बीएससी नहीं, स्क्वायर ऑफ एनएससी पेस्ट करते हैं ग्यारह सौ सत्तावन रुपये पर। लीजिए सारी क्वांटिटीज अपनी निकल चुकी हैं। तो आज पूरे दिन मार्केट एक साइडवेज मोमेंटम मार्केट ने हमको शो किया एंड अभी तो देखिए प्राइस तो हमारा रेंज के उसी रेंज पर है, ग्यारह सौ सत्तावन रुपये पर ये पाँच पैसे का डिफरेंस है बस। सो समय जिस कैंडल पर हम लोग निकले हैं लगभग पूरा तीन बज चुका है और intraday का समय अब होता है समाप्त हमारा, और यहीं से हमारा आज का ट्रेड भी ख़त्म होता है। <laughs> ओके, सो ओवरऑल जो आज का अपना प्रॉफिट है नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का प्रॉफिट है। वन रेशियो फाइव का रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो हमको आज के दिन अचीव हुआ आज की मार्केट से। सारे के सारे देखिए ऑर्डर जो अपने निकले हैं ग्यारह सौ सत्तावन पर ही हमने अपना ऑर्डर लगाया था और ग्यारह सौ सत्तावन पर ही सारे ऑर्डर्स हमारे एग्जीक्यूट हो गए। बयालीस पचास पर एंट्री थी, थर्टी नाइन पॉइंट फाइव ज़ीरो ये अपना एंट्री पॉइंट था, तो थ्री रुपीज़ का स्टॉप लॉस था अपना, उसी के अकॉर्डिंग हमारी क्वान्टिटीज़ निकल करके आई थी। प्रॉफिट्स सामने हैं। ओके, सो आज का ट्रेड हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। एनालिसिस के अकॉर्डिंग देखिए मार्केट साइडवेज रही है, उसके बावजूद भी अगर आप एक स्टॉक का ट्रेंड पकड़ लेते हैं, उसको सही जगह से पिक करते हैं, एक सही टेक्निक यूज़ कर रहे हैं। सही टेक्निक्स का मतलब क्या हुआ कि सेक्टर के साथ हमने, जैसे ये देखिए फाइनेंशियल सेक्टर था, कहीं से भी हमको नहीं लग रहा था कि ये डाउन है, हमने बिल्कुल भी इसको शॉर्ट करने की कोशिश नहीं की। ये जहाँ कहीं भी गिरा, जब ये रुक गया तब हमने देखा कि अपने सपोर्ट्स पर ये सपोर्ट्स ले रहा है, अप साइड में जाने के चांसेस देखे और देखिए यहीं से अब हम बाहर निकल गए। ओके, सो बहुत स्मूथ ट्रेड था आज का। कुछ भी कीजिए बट पूरी तरह से कंफर्मेशन ले लेने के बाद ही ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिए और एक प्रोफेशनल वे में, एक प्रोफेशनल अप्रोच के साथ मार्केट में काम करने की कोशिश कीजिए। अब उन ट्रेड्स को एनालाइज करते हैं जिन्हें आप लोगों ने ट्रेड किया था, जिसमें से सबसे पहला जो स्टॉक हम ले रहे हैं ये रितेश का है। रितेश ने कल एस बी आई लाइफ को ट्रेड किया था। आज हमने एस बी आई लाइफ को बाई किया है और कल रितेश ने एस बी आई को शॉर्ट किया था। एक्चुअली जहाँ पर हमने टारगेट्स अपने बुक किए हैं उसी रेंज पर एस बी आई को कल रितेश ने शॉर्ट किया था। लेवल आइडेंटिफिकेशन सही था। स्टॉप लॉस जो उन्होंने लगाए थे 1164 के स्टॉप लॉसेस थे। एंट्री लेवल 1155.90 का था बट डिसाइडेड टू एंटर 1160। देखिए ये पूरा का पूरा चार रुपये दस पैसे का डिफरेंस है। एक्चुअली पूरा पढ़ लेते हैं। हाफ रेंज बिटवीन 1155.90 एट 1164। टारगेट्स जो उन्होंने रखे थे 1147.85 के। रेशियोज जो निकाले वन रेशियो थ्री का आर आर इन्होंने अचीव किया था कल के ट्रेड में। ये एस बी आई का ट्रेड है। कल जो ट्रेड रितेश ने एग्जीक्यूट किया था, आज के ट्रेड को हटा देते हैं, वॉल्यूम्स को भी ऑफ कर देते हैं ताकि चार्ट और अच्छे से दिखे। देखिए रितेश ने कल जो अपने स्टॉप लॉसेस लगाए थे वो इस वाले पॉइंट पर स्टॉप लॉसेस लगाए थे। इसके बाद में जो एंट्री इन्होंने पहले डिसाइड की थी, सबसे पहले जो डिसाइड की थी एंट्री वो इस रेंज पर थी। इस रेंज पर क्या देख करके एंट्री डिसाइड की थी आई डोंट नो, बट उसके बाद में जिस लेवल पर इन्होंने अपनी एंट्रीज को मिनिमाइज़ किया, मतलब जिस रेंज पर इन्होंने चाहा कि हम एंट्री लें, तो वो पॉइंट्स ये वाले थे जो कि आ, मेरे ख्याल से सही पॉइंट्स थे। मालूम नहीं कि यहाँ पर क्या देखा था, बट टेक्निकली हम यहाँ पर देख रहे हैं तो कोई भी कैंडल हमें नज़र नहीं आ रही है और अप साइड की तरफ ये जो एंट्री ली है तो यहाँ पर ये जो ग्रुप्स बने हैं कैंडल्स के, एक कैंडल यहाँ पर मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट कैंडल है जिसको कि अगर हम होते तो यहाँ से काम करते, और वो थी मेरी मॉर्निंग की कैंडल, ये वाली कैंडल। ये कैंडल इंपॉर्टेंट इसलिए भी थी क्योंकि ये एक 925 की कैंडल है और इस कैंडल का उसी दिन के लिए अपना एक सिग्निफिकेशन है। हम कोशिश करते तो इस वाली कैंडल के लो के नीचे अपनी एंट्री लेने की कोशिश करते हैं, मतलब इस वाली रेंज के नीचे एग्जैक्ट। इसका कलर थोड़ा सा चेंज कर देते हैं, चलिए येलोइश कर देते हैं। मेरी जो एंट्री यहाँ पर बनती है कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए वो इस वाले पॉइंट पर होती है 925 की कैंडल, बिकॉज 925 की कैंडल का लो मेरे लिए एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा था कल के दिन।
और कल जो हमको एंट्रीज़ की कंफर्मेशंस मिली हैं वो 925 पर मिली हैं। और इसके बाद में रितेश ने जो अपनी एंट्रीज़ को डिसाइड किया, या हम यूँ भी बोल सकते हैं, अच्छा इस लाइन पर उन्होंने पहले एंट्री ली थी तो इसको हम डिलीट करते हैं, मतलब यहाँ पर एंट्री लेने की सोची थी, इनको इस लाइन को हमने डिलीट कर दिया है। अभी प्राइस के अंदर जो एंट्रीज़ के लेवल्स को अप साइड की तरफ स्ट्रेच किया गया है, इसको टेक्निकल लैंग्वेज में हम बार्गेनिंग बोलते हैं कि मार्केट से थोड़ा सा लाइक के जैसे हमें जिस रेंज तक रिट्रेसमेंट की उम्मीद है, अगर हम चाहें कि एक पॉइंट है, इसको थोड़ा सा समझिएगा, एक पॉइंट है ग्यारह सौ अड़तीस रुपये का, हमें यहाँ पर एंट्री चाहिए क्योंकि हम ये मानते हैं कि इस रेंज तक हमको एंट्री मिल जाएगी। लेकिन एक सपोर्ट के ब्रेकआउट हो जाने के बाद में एक फेज़ आता है जिसको हम लोग रिट्रेसमेंट बोलते हैं। अभी ये नहीं मालूम है कि वो रिट्रेसमेंट कहाँ तक होगा। जब हम देखते हैं अपने निफ्टी फिफ्टी को या भी जिस सेक्टर का वो स्टॉक होता है उस सेक्टर को परफॉर्म करते हुए जब देखते हैं तो कुछ कुछ अंदाज़ा होता है कि ये स्टॉक कहाँ तक हमारा रिट्रेस कर सकता है। हम क्या करते हैं कि सपोर्ट्स के थोड़ा सा ऊपर जाकर के मार्केट में थोड़ी सी बार्गेनिंग करते हैं। एंट्रीज तो मेरी यहाँ पर कंफर्म हो चुकी हैं, बट क्या बार्गेनिंग करके और सस्ता प्राइस हमको मिल सकता है यहाँ पर? तो कल जो रितेश ने काम किया है, आई थिंक उन्होंने बार्गेनिंग की थी और बार्गेनिंग करके ही उस स्टॉक के अंदर एंट्री ली थी। रिट्रेसमेंट का पूरा का पूरा यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है और रिट्रेस होने के साथ साथ यहाँ पर प्राइस के अंदर एंट्री ली है। ओके, ये तो पॉइंट उनका एंट्री लेने का था। और एंट्री लेने के बाद में जो उन्होंने स्टॉप लॉस अपने रखे हैं 1164 के उनके स्टॉप लॉसेस थे और टारगेट्स जो उन्होंने लगाए हैं 1147 के स्टॉप लॉसेस थे, सॉरी टारगेट्स थे। तो पूरी तरह से एसबीआई का रितेश का कल का ट्रेड एक परफेक्ट ट्रेड है। आप लोग भी जो ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिए तो उसके ऊपर technical analysis, higher time frame के एनालिसिस और लोअर टाइम फ्रेम के एनालिसिस करके ही कोई किसी भी नए ट्रेड का डिसीजन लीजिए, सही ट्रेड्स लीजिए। अक्सर हम ये बात बोलते हैं सभी लोगों से कि एक सही स्टॉप लॉस देना भी एक कला होती है। कुछ ना कुछ गलती करके तो सभी लोग स्टॉप लॉस दे देते हैं, लेकिन स्टॉप लॉस भी आप वहीं पर देना हम सार्थक समझते हैं, या फिर एक जेन्युइन स्टॉप लॉस हमारा वो होता है जहाँ पर हम सही थे, हम मार्केट ने हमें गलत साबित किया। अपनी तरफ से हम सारे काम सही करके स्टॉप लॉस देते हैं तो उस स्टॉप लॉस को एक अच्छा स्टॉप लॉस माना जाता है। इस केस में अगर हमारा स्टॉप लॉस चला जाता तो हमें बिल्कुल भी ख़राब नहीं लगता, क्योंकि अपनी तरफ से हमने सारे यहाँ पर कोशिशें कर ली थी। अब इसके बाद मार्केट है, देखिए वो कुछ भी कर सकती है, कहाँ से किस तरह का रिट्रेसमेंट आ जाएगा या कहाँ से मार्केट टर्न हो जाएगी किसी को नहीं मालूम।
तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करिए, कोशिश करने के बाद ही कोई ट्रेड एग्जीक्यूट करिए। तो रितेश का कल का ये ट्रेड एक बहुत अच्छा ट्रेड था एंड एस बी आई को आज के दिन तो हम लोगों ने ट्रेड किया ही था और इसके अंदर के स्टॉप लॉसेस और एंट्री पॉइंट आप लोगों को मालूम ही है। ओके, तो जहाँ पर रितेश ने <laughs> कल के दिन एंट्री बनाई है वहीं पर आज के दिन हम निकल गए हैं। एक ठीक ठाक ट्रेड था हायर टाइम फ्रेम पर भी और लोअर टाइम फ्रेम पर भी। ओके, सेकंड जो हमारा कमेंट और स्टॉक है वो श्रुति शाह का है। श्रुति शाह के हस्बैंड का नाम है राहुल शाह। श्रुति शाह एंड राहुल शाह ये दोनों मिल करके ही ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं और दोनों ही लोग हमारे स्टूडेंट रह चुके हैं। और कल के दिन इन्होंने सिक्स दिसंबर को, सिक्स दिसंबर के दिन इन्होंने एशियन पेंट को ट्रेड किया था। एशियन पेंट्स के जो लेवल थे, देखिए इन्होंने कमेंट्स क्या किए हैं। Asian Paints on weekly candle first of November traded at support three zero eight zero, entry at three zero eight zero at ten one five की कैंडल। स्टॉप लॉस जो लगाया है थर्टी एटी सेवन का। देखिए तीन हज़ार रुपये के स्टॉक में इन्होंने सात रुपये का स्टॉप लॉस रखा है। एंट्री इन्होंने ली है तीन हज़ार अस्सी रुपये पर, स्टॉप लॉस जो लगाया तीन हज़ार सत्तासी रुपये का स्टॉप लॉस लगाया। Target booked at three zero three nine. Although target uh, is achieved due to lack of time, I booked my target early <laughs> one ratio five point eight six. मतलब वन रेशियो फाइव बुक करके कह रहे हैं कि अर्ली बुक किया है। बहुत सही आर आर रेशियो आपने बुक किया है श्रुति जी। उसके बाद में गुड ट्रेड, मज़ा आया। This type, this type of trade require lots of patience. I am trying to build up with your help. Thank you sir. Okay, it's my pleasure. आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हो। कोई भी ट्रेड्स एनालिसिस हम डाल रहे हैं, कोई भी एजुकेशनल कंटेंट हम डाल रहे हैं, आप उसको देख करके उसके ऊपर बिलीव कर रहे हो, भरोसा करके आप उसके ऊपर प्रैक्टिस कर रहे हो और ये उसी का नतीजा है। ओके, तो एक अच्छा ट्रेड है आपका एशियन पेंट्स के अंदर। चलिए मार्किंग के थ्रू हम समझ लेते हैं। एशियन पेंट का ये चार्ट है कल का। तो देखिए इसके अंदर जो एंट्री ली गई है हमारी, इन्होंने अपने स्विंग के नीचे एंट्री ली है, थ्री ज़ीरो एट ज़ीरो पर एंट्री ली। Stop losses just up side के इनके स्टॉप लॉसेस थे और जो टारगेट्स इन्होंने बुक किए थे थ्री ज़ीरो थ्री नाइन के टारगेट्स बुक किए थे। तो पूरी तरह से हम कह सकते हैं ये एक सक्सेसफुल ट्रेड था, ये एक अच्छा ट्रेड सेटअप था, ये एक अच्छा ट्रेड का डिज़ाइन था। ओके, तो ये जितने भी दोनों के दोनों हमने स्टॉक्स आप लोगों के साथ डिस्कस किए, इसके पीछे का अपना मोटिव क्या है कि कोई भी ट्रेड आप एग्जीक्यूट कीजिए उसके पीछे की आपकी एनालिसिस होनी चाहिए। कोई भी ट्रेड आप एग्जीक्यूट करो, जैसे कि आज हमने एस बी आई लाइफ को ट्रेड किया था, तो एस बी आई लाइफ हो, एशियन पेंट हो, कोई भी ट्रेड आप लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करो किसी भी स्टॉक के अंदर, उसके अंदर एक प्रॉपर एनालिसिस होनी चाहिए। ऐसे ही नहीं कि बस आए किसी भी टाइम फ्रेम को ओपन कर लिया, ग्रीन कैंडल बन रही बाई कर लिया, रेड कैंडल बन रही शॉर्ट कर दिया। मत कीजिए ऐसा। एक प्रॉपर एनालिसिस कीजिए। हायर टाइम फ्रेम के एनालिसिस को अपने साथ रखिए, लोअर टाइम फ्रेम की प्राइस के एनालिसिस को अपने साथ रखिए। देखिए कि आपकी मार्किंग्स के पास में प्राइस किस तरह के कंफर्मेशंस दे रहा है। मार्किंग्स आपने सही की है तो मार्केट वहां पर आकर के कुछ ना कुछ ज़रूर कंफर्मेशंस देगी, और अगर वहां पर मार्केट कंफर्मेशंस नहीं दे रही, इसका मतलब कि आपकी मार्किंग में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है।
या तो उस दिन के लिए आपकी उस मार्किंग को मार्केट परफेक्ट नहीं मान रही है। ऐसा भी होता है कि जिस रेंज को आप मार्क करो एक शार्प कैंडल आती है हैवी वॉल्यूम के साथ और प्राइस आपका बाहर निकल जाता है, वापस प्राइस पलट करके उस रेंज पर नहीं आएगा, वेट करना होगा हमको। सो, आज का वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। Thank you, good bye. And video अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। एंड अब हम लोग मिलते हैं अपने कल के ट्रेडिंग सेशन में। So thank you, good bye and we will meet again.